गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज का हमारा टॉपिक है potential energy of a charge in an external electric field. देखिए बेटा, इसमें समझने वाली बात यह है कि potential energy of charge इससे पहले वाले आर्टिकल में भी हम लोगों ने निकाला था, लेकिन उसमें और उसमें इसमें अंतर क्या है जरा ये समझिए। यहाँ हम potential energy of charge in external electric field निकालेंगे। यहाँ सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि यहाँ पर क्या है, external electric field. Electric field का सोर्स क्या है वो हमें नहीं पता और वो हमें जानने की जरूरत भी नहीं है कि किस वजह से है। इससे पहले वाले आर्टिकल में क्या था कि जो electric field था वो चार्ज की वजह से था। ऑलरेडी कोई हम एक चार्ज लेके आते थे और वो चार्ज फिर अपने चारों तरफ एक electric field बनाता था और उस electric field की वजह से पोटेंशियल होता था। लेकिन यहाँ पर यहाँ पर ऑलरेडी एक्सटर्नल electric field है, बगैर किसी चार्ज के है। ये किसी चार्ज की वजह से नहीं है, बगैर बगैर किसी चार्ज की वजह से है। और इसका कारण चाहे कोई भी हो, हमें वो देखना ही नहीं है। एक्सटर्नल electric field है मतलब वहां पर एक्सटर्नल इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल है। चलिए अब ये देखते हैं आर्टिकल। अब आपको समझ में आया कि यहाँ पर एक्सटर्नल electric field है और उसका सोर्स जानने की जरूरत नहीं है। अब इसके अंदर हम देखते हैं potential energy of a single charge. यहां हम देखेंगे सिंगल चार्ज की in an external electric field, या सिंगल चार्ज की वजह से देखेंगे। तो देखिए बेटा, मैं मान लेता हूं यहां पर electric field जो है ना, एक्सटर्नल electric field कितना है, ई है, और उसकी वजह से जो पोटेंशियल है वो इस पी पॉइंट पे, ये मैं लेट कोई पी पॉइंट ले लेता हूं और इस पी पॉइंट का पोजीशन वेक्टर आर है। तो ये जो पी पॉइंट है ना, यहां पर पोटेंशियल है किसकी वजह से, एक्सटर्नल electric field की वजह से, और वो पोटेंशियल कितना है, वो पोटेंशियल है वी। ये वी जो पोटेंशियल है बेटा, ये किस पोजीशन, किस पॉइंट पर है, पी पॉइंट पर है, जिसका पोजीशन वेक्टर आर है, इसलिए इसको ऐसे लिखेंगे पी आर, कि potential at a point whose position vector is R. अब कोई चार्ज है, ये क्यू चार्ज है, ये इसको इन्फिनिटी से यहां लाएंगे हम। तो जब इसको इन्फिनिटी से यहां लाएंगे तो कितना वर्क डन होगा वो देखना है हमने। तो चलिए क्यू चार्ज को इन्फिनिटी से यहां लाते हैं, वर्क डन देखते हैं। तो बेटा जो वर्क डन होगा उसका फार्मूला आप जानते हैं क्या होता है, पोटेंशियल इनटू चार्ज। बेटा पोटेंशियल कितना है यहाँ पे, वो तो पहले से ही है वी आर, और चार्ज कितना है बेटा क्यू। तो जो वर्क डन बना वो कितना बना, क्यू Q V R, Q V R, ये वर्क डन बना। अब ये वर्क डन ही इसमें स्टोर हो जाता है एज ए potential energy. तो बेटा फिर potential energy कितनी हुई, इस वर्क डन के ही बराबर हुई, और वो कितनी हुई, क्यू वी आर। तो ये एक छोटा सा आर्टिकल था जो हो गया है। अब बेटा इसमें हम, अब ये सिंगल चार्ज की वजह से देखा था, अब हम सिस्टम ऑफ टू चार्जेस की वजह से देखेंगे। देखेंगे पोटेंशियल एनर्जी ही, चार्जेस की पोटेंशियल एनर्जी ही देखेंगे, लेकिन वो एक्सटर्नल फील्ड में देखेंगे। सिंगल चार्ज की देख ली, अब टू चार्ज की देखते हैं। Potential energy of a system of two charges in an external electric field. तो बेटा वही काम है, पोटेंशियल एनर्जी ही देख रहे हैं अब भी, और एक्सटर्नल electric field में ही देख रहे हैं, लेकिन किसकी देख रहे हैं, सिस्टम ऑफ टू चार्जेस की। तो बेटा यहाँ पे हम क्या करते हैं, मान लो यहाँ पे electric field, external electric field E है, और इस एक्सटर्नल electric field में एक पॉइंट ये है P1, जिसका पोजीशन वेक्टर R1 है, और इसी में एक पॉइंट ये है P2, जिसका पोजीशन वेक्टर R2 है। बेटा ये दोनों पॉइंट किसमें है, एक्सटर्नल electric field में है, इसलिए इस वजह से क्या होगा, इन दोनों ही जगह पोटेंशियल होगा। तो यहाँ पे जो पोटेंशियल है बेटा वो है वी आर वन, और यहाँ पे जो पोटेंशियल है बेटा वो है वी आर टू. बेटा एक चार्ज इन्फिनिटी से एक चार्ज हम यहाँ लेके आते हैं, यहाँ पे, तो लेट क्यू वन चार्ज है, ये चार्ज है, और ये इन्फिनिटी पे है, इन्फिनिटी से यहाँ लेके आते हैं। तो जब क्यू वन चार्ज को इन्फिनिटी से यहाँ लेके आएँगे तो उसमें वर्क डन करना पड़ेगा बेटा। तो जो वर्क डन होगा ना वो कितना होगा, डब्लू वन, और वो कितना होगा, वही फार्मूला पोटेंशियल इनटू चार्ज। तो वहाँ पोटेंशियल ये है और चार्ज ये ले जा रहे हो, तो क्या होगा, Q one V R one.
बेटा एक और charge है Q2, इसको भी आप इन्फिनिटी से यहाँ ले जाओगे P2 point पे, तो उसमें कितना वर्क डन करना पड़ेगा। अब बेटा P2 point पे बात दूसरी है। देखिए यहाँ external electric potential V R one था, यहाँ we are to था, और आप जब charge Q1 लेके आए तो यहाँ केवल एक्सटर्नल electric field था, इस वजह से आपने ये यहाँ पे न, केवल एक्सटर्नल electric field था जिस जो, और पोटेंशियल we are one था। तो जब ये देख रहे थे तो ये केवल एक्सटर्नल electric field था यहाँ पे, इस वजह से पोटेंशियल जो था वो एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक पोटेंशियल ही था और ये वर्क डन बनेगा फिर। लेकिन जब Q2 charge को यहाँ लेके जाऊंगा तो यहाँ पर दो electric field है, एक तो एक्सटर्नल electric field है जिस, जिसकी वजह से पोटेंशियल यहाँ पे कितना है we are to, और एक और भी यहाँ पे electric field है, किसकी वजह से, क्योंकि ये Q1 charge यहाँ पे आ गया है ना, जिस Q1 charge की वजह से यहाँ पर बनेगा। तो हम बारी बारी निकाल देते हैं, पहले तो ये जो पोटेंशियल है ना इसके हिसाब से देख लेते हैं कितना वर्क डन बनेगा। इसके हिसाब से वर्क डन बनेगा W2 और कितना हो जाएगा charge into potential. लेकिन ये जो यहाँ पे जो Q1 charge है इसको लेके आए थे, इसकी वजह से यहाँ पोटेंशियल होगा, और वो पोटेंशियल कितना होगा वो देखना हो तो हमको ये दूरी देखनी पड़ेगी, ये कितनी है। अब यहाँ आर वन पोजिशन वेक्टर, यहाँ are to, तो ये कितना बनेगा आर वन टू वेक्टर। तो यहाँ जो Q1 है उसकी वजह से यहाँ पर जो पोटेंशियल है वो पोटेंशियल कितना है वो देखते हैं। तो बेटा वो पोटेंशियल बनेगा आपका V equal to Q one upon four pi epsilon naught R one two, ये पोटेंशियल। यहां इसका मतलब आप समझे ना, यहां दो पोटेंशियल हो गए, एक तो external electrostatic potential V R two और उसकी वजह से वर्क डन इतना बना, और एक ये जो Q1 charge यहां पे था उसकी वजह से पोटेंशियल वो ये है, और इसकी वजह से जो वर्क डन बनेगा वो कितना बनेगा W3, और वो कितना हो जाएगा charge into potential. तो बेटा वैसे आप W1 और W2 इकट्ठा भी निकाल सकते हैं, कि एक पोटेंशियल ये प्लस इसकी वजह से जो पोटेंशियल बना वो आप दोनों को जोड़ भी सकते हैं और फिर आप जब चार्ज वहाँ पे ले जाएँगे तो उस तरीके से भी कर सकते हैं। मतलब डब्लू टू और डब्लू थ्री अलग अलग करने की ज़रूरत नहीं है। आप दोनों पोटेंशियल यहाँ पे जो बनेंगे external electric external electric field की वजह से जो ये we are to है इस, ये और एक यहाँ पे क्यू वन चार्ज है उसकी वजह से ये जो पोटेंशियल है ये ये दोनों यहाँ पे बन रहे हैं और तो आप दोनों को जोड़ सकते हैं। और उसके बाद में आप देख सकते हो कि जब Q2 charge को यहाँ ले जाएँगे इन्फिनिटी से तो वर्क डन कितना बनेगा वो भी। चलिए अब आप टोटल वर्क डन देखते हैं। तो बेटा टोटल वर्क डन होगा W one plus W two plus W three. तो बेटा जो टोटल वर्क डन हुआ वो कितना हुआ? वो हुआ Q one V R one plus Q two V R two plus Q one Q two upon four pi epsilon naught R one two. तो ये टोटल वर्क डन होगा। अब आपको समझ में आया बेटा इस आर्टिकल में और पीछे वाले आर्टिकल में क्या है? पीछे वाले आर्टिकल में जो बात थी वो बात तो इसमें रहेगी, वो खत्म नहीं हो जाएगी, वो रहेगी। <coughs> जैसे यहाँ पे ये चार्ज आया तो इसकी वजह से यहाँ पे <coughs> पोटेंशियल बना, पीछे वाले में भी। लेकिन प्लस इसमें एक एक्सटर्नल इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल भी है। किस वजह से? External electric field.